Hello everyone, welcome to my channel. So guys, आज की वीडियो में मैं शेयर करूंगी ये ब्राइडल उरेबी गरारे की Cutting Stitching. ये रियल gharara है जिसे आप लखनवी गरारे के नाम से भी जानते होंगे या फिर कुछ लोग इसे Farsi garara बोलते हैं। तो Tirchha gharara जिस तरीके से Cutting होती है, यानी ट्रेडिशनल तरीके से जैसे पहले बनाया जाता था, तो इस वीडियो में मैं बिल्कुल वैसे ही फार्मूला आपको शेयर करूंगी। तो देखिए, गरारे के साथ हमें मार्केट से जो फैब्रिक मिलता है तो साढ़े पाँच मीटर हमें ये बनारसी फैब्रिक मिलता है और साथ में ये रेडी हुआ दुपट्टा मिलता है जिसका बॉर्डर वगैरह पूरा तैयार है। एंड जो इसका फैब्रिक है ये बहुत सॉफ्ट सा है। सो गाइस, दुपट्टा तो बिल्कुल तैयार रहता है, लेकिन अगर आप इस पर लेस लगाना चाहें तो लेस लगा सकते हैं। सो यहाँ पर मैंने साढ़े सात मीटर ये ग्रास लेस ली है। तो अगर आप लेस नहीं लगाना चाहते तो लेस को स्किप कर सकते हो, और अगर आपको लेस लगानी है तो लेस आपको अलग से ख़रीदनी पड़ेगी, gharara मटेरियल के साथ नहीं मिलेगी। तो देखिए, दुपट्टे के हमने चारों साइड में ये लेस लगा लेनी है। कम से कम साढ़े सात मीटर ये हमारी लेस लगेगी। इसके बाद कुर्ती बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो मीटर फैब्रिक लिया है। तो जो कुर्ती का फैब्रिक है ये फ्रेंच क्रेप है एंड कुर्ती का फैब्रिक भी अलग से ही ख़रीदना होगा, इसके साथ नहीं आएगा। तो ये दो मीटर मैंने फ्रेंच क्रेप लिया है। अब कुर्ती पर डिज़ाइनिंग करने के लिए और लहंगे के नी राउंड पर हमने ये लेस लगानी है, तो उसके लिए कम से कम सात से आठ मीटर ये लेस ले लेनी है। तो ये लेस हमारे गरारे और कुर्ती पर आएगी। अब देखिए, gharara बनाने के लिए साथ में अगर आप अस्तर लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर मैंने ढाई मीटर रियॉन फैब्रिक लिया है। कॉटन फैब्रिक भी आप ले सकते हैं अस्तर के लिए। तो ये कम से कम ढाई मीटर है। और जो हमारा गरारे का मेन फैब्रिक है यानी किमखाब फैब्रिक, जिसे आप बनारसी फैब्रिक बोलते हैं, तो ये हमारे पास पूरा साढ़े पाँच मीटर है जिसमें हमने ये Farsi garara बनाना है। इसका ऊपर छोटे छोटे से स्टोन लगे हुए हैं और ये इसकी रॉन्ग साइड है। तो अब आप समझ गए होंगे ये किस तरह का फैब्रिक है। सो इस टाइम काफ़ी ये ट्रेंडिंग में है। तो चलिए इसका gharara बनाते हैं। सबसे पहले हमें गरारे का अपर पार्ट यानी गरारे का नेकर कट करना है, जिस जिसके लिए हमने कपड़े को इस तरह से फोर फोल्ड कर लेना है। और यहाँ से ऊपर हमने दो इंच निकाल दिया है बेल्ट के लिए। इसके बाद हम नेकर की लेंथ लेंगे। तो यहाँ पर नेकर की लेंथ आपको ज़्यादा नहीं लेनी है, तो बस घुटने से दो इंच ऊपर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर देखिए उन्नीस इंच पर मार्क किया है और एक इंच हम और ऐड कर लेंगे क्योंकि आधा आधा इंच ऊपर नीचे से सिलेगा। अब जितनी भी हमारी लेंथ आ गई है यानी अट्ठारह इंच को मैं सीधा कट कर लूँगी। तो ये नेकर का जो पार्ट है हम पहले ही कट करके निकाल लेंगे, because बाद में हमारा जो फैब्रिक है वो बिल्कुल भी नहीं बचेगा। तो इसकी विड्थ में हम बाद में बढ़ाएंगे। अब देखिए जितना भी हमारे पास फैब्रिक है इसको मैंने डबल फोल्ड करके बिछा लिया है और जो कपड़े का अरज़ है वो चवालीस इंच है, तो इसका नॉर्मल अरज़ होता है। तो देखिए मेरी साइड में जो है ये किनारी है और आगे भी किनारी है उस साइड में, और वो जो साइड है वो अरज़ की है जिधर से मैंने आपको अभी नाप के दिखा दिया है। तो फैब्रिक को हमने डबल फोल्ड करके रख लेना है जितना भी फैब्रिक है। अब इस तरह से कॉर्नर अपनी तरफ खींचते हुए हमें ट्रायंगल बना लेना है। हाथों से अच्छे से प्रेस कर देंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी झोल ना आए और यहाँ पर एक क्रीज़ बन जाए। और इसी क्रीज़ पर अब हमने इसकी Cutting करनी है।
तो देखिए यहाँ से जो है हमने इस तरह से कट करते जाना है। सो गाइज़ अगर आप ये उरेबी gharara बनाने वाले हैं तो आप प्लीज़ इस वीडियो को अच्छी तरह से देख लें, समझ लें, उसके बाद Cutting करें, क्योंकि कपड़ा काफ़ी कॉस्टली होता है और मैं नहीं चाहती आप जल्दबाजी में थोड़ी वीडियो स्किप करके देखें और फिर अपने गरारे में कुछ गलती कर दें। तो देखिए ये वाला जो कॉर्नर है अब हम साइड में रख देंगे। इसके बाद हमने यहाँ से मैं आपको दिखा देती हूँ, ये डबल फोल्ड है, तो इस वजह से ये हमारी दो लेयर कट होंगी, यानी दो पट्टियाँ इस तरह से कट होंगी। तो इनको हमने तिरछा कट करना है क्योंकि ये तिरछा gharara है, तो ट्रेडिशनल तरीके से बिल्कुल इसी तरह से कट होता था। तो अब देखिए यहाँ पर मैं अपने जो नेकर की लेंथ है वो रख दूँगी। तो नेकर की जो लेंथ है वो मुझे 19 इंच पर रेडी चाहिए, तो यहाँ 19 इंच निकाल दिया है। उसके बाद हम अपने गरारे की रेडी लेंथ देखेंगे, जितना भी है उसमें एक इंच प्लस कर लेंगे। तो यहाँ से इंच टेप को बिल्कुल इस तरह से सीधा रखना होगा। अब आपको डिसाइड करना है आपकी लेंथ कितनी है, तो जितनी भी लेंथ है उसके हिसाब से आप ये लेंथ ले सकते हैं। यानी अगर आपको 40 से ऊपर चाहिए तो इस तरह से और आप लेंथ को बढ़ा सकते हैं, यानी आगे को इंच टेप कर लोगे तो जो लेयर की नीचे वाली जो लेयर है उसकी लेंथ बढ़ जाएगी और पीछे रखोगे तो कम हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं देखिए 41 इंच रख रही हूँ, थर्टी नाइन से थोड़ा सा ऊपर हमारा रेडी चाहिए, यानी 40 के आसपास भी ये रेडी हो जाएगा, क्योंकि ये जो उरेब है ये पहनने के बाद भी लटकता है, तो इसलिए मैंने इसको 41 पर कट किया है। तो इकतालीस इंच पर मैंने इसकी जो लेंथ है वो मार्क कर ली है। तो ये उरेबी gharara है, तो कटने के बाद और सिलने के बाद फिर भी थोड़ा सा लेंथ में बढ़ जाएगा, क्योंकि जो उरेब कपड़ा होता है वो लटक लटकने के बाद बढ़ जाता है। तो यहाँ से जो भी लेंथ आएगी हम मार्क करते जाएंगे। तो लगभग हमारी ये 22 इंच आई है, तो 22 इंच पर थोड़ी थोड़ी दूर पर डॉट डॉट करके मार्किंग करूँगी आगे तक। और उसके बाद हमने जो किनारी है वो चेक करनी है। तो पहले हम किनारी ये वाली साइड की चेक करेंगे, यहाँ से हमारा जो भी मार्क आया था वो देख लेंगे। तो ये 35 इंच आया था, अब 35 इंच ही हमने इस वाली किनारे पर मार्क कर देना है। सो इस तरह से जो हमारी दोनों साइड की किनारी हैं वो बराबर कट होंगी और जो ये हमारी आ, लेयर है ये बिल्कुल सीधी कट होगी, यानी तिरछा जो है इसका ये वाली साइड ये बिल्कुल सीधा होगा। तो इंची टेप को इस तरह से रख के मार्क कर लेना है। तो मैंने मार्क कर लिया है, अब इसकी Cutting कर लेंगे। तो देखिए Cutting करने के बाद हमारे पास ये दो तिरछी पट्टियाँ कट होंगी जिनकी लंबाई 22 इंच है। अब देखिए ये दो पट्टियाँ जो हमारी कट हुई हैं ये हमारी एक लेग के लिए हैं, यानी जो हमारा एक साइड का पार्ट है उसकी ये दो पट्टियाँ हमने कट कर ली हैं। इसी तरह से अब हमने दूसरी लेग के लिए भी कट करनी है ये तिरछी पट्टी। तो इसको हमने इस तरह से दोबारा से रख लेना है। आगे से जो फैब्रिक यहाँ पर है इसको मैं सीधा कर लूँगी और सभी सिलवटें निकाल लूँगी। अब हमने इसके ऊपर ये रखते हुए कट करना है, तो यहाँ से हमने इसको बराबर मिलाकर रख लेना है। सो जब हम इसको मिलाकर रखेंगे पूरी तरह से अच्छी तरह से समझ कर रखेंगे, तो कोई झोल नहीं आना चाहिए। उसके बाद यहाँ जो जॉइंट आएगा ये हम बाद में कट करेंगे। तो देखिए साढ़े पाँच मीटर कपड़ा भी हमारा कम हो जाता है। जो साइड में आप देख रहे हैं ये यहाँ पर जॉइंट आएगा।
तो अब हमारा ये जो साइड से फैब्रिक बचा है ये भी हमारा इसी में यूज़ होगा। तो टोटल हमारे पास ये चार तिरछी पट्टियाँ कट हुई हैं जिनकी लंबाई 22 इंच है और दो पट्टियों में साइड से जॉइंट आएगा, तो वो हमने इसी में से कट कर लेना है। तो यहाँ से चेक कर लेंगे, इसके साथ जितनी भी ये किनारे की लेंथ होगी यहाँ से थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेकर कट कर लेंगे। अब हमने यहाँ पर जॉइंट डालना है, तो जॉइंट डालने के लिए इस तरह से चेक करेंगे। पहले ये बंद वाली साइड है, इसको ओपन कर लेंगे। अब यहाँ से इस तरह से रखकर हमने सेट कर लेना है और चेक करना है जिस तरह से भी ये इक्वल रहेगा। उसके बाद यहाँ जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो कट कर देंगे। तो ऐसे हमारे ये दो जॉइंट है जो कॉर्नर पर आएंगे इस तरह से। अब इनको जोड़ने के लिए सिंपली हम राइट साइड में रखेंगे और सिल देंगे इस तरह से, और ऐसे ही ये दूसरा वाला पार्ट भी सिल देंगे। तो बस ये दोनों कॉर्नर हमारे यहाँ पर आ जाएंगे। तो देखिए ये जो हमारे गरारे की चार तिरछी पट्टियाँ थी वो हमने कुछ इस तरह से कट की हैं। अभी हमने इनको साइड में रखना है और उसके बाद हम अपना अपर पार्ट यानी नेकर की Cutting करेंगे। तो ये जो बड़ा वाला पीस है ये मैं साइड में रखूँगी, ये हमारी गरारे की लेयर में ही लगेगा। उसके बाद ये वाला जो पार्ट है ये मैं गरारे का जो कम पड़ रहा है फैब्रिक इसमें डालूँगी। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से फोर फोल्ड करके रख लेना है। तो अगर आप नेकर में चार पार्ट जोड़ना चाहते हैं तो आप इस तरह से रख सकते हैं, तो ये चार जॉइंट आ जाएंगे। तो इस तरह से ऊपर से हमारी कमर की चौड़ाई आएगी और अगर आप चाहें तो इसमें सिर्फ दो जॉइंट डाल सकते हैं जो कि एक ही साइड में आएंगे। तो इस तरह से हम पहले अपने नेकर की चौड़ाई डिसाइड कर लेंगे। यहाँ पर हमें नेकर की जो चौड़ाई है वो कितनी रखनी है, तो नेकर की चौड़ाई कितनी रखनी है वो मैं आगे बताऊंगी। फ़िलहाल हम मैं दो जॉइंट डाल रही हूँ, तो इस तरह से कपड़े को सेट कर लूँगी। अब देखिए यहाँ से हमारे जो नेकर की चौड़ाई है वो आ जाएगी। तो अपने हिप का फोर्थ पार्ट करके हमें आठ से नौ इंच ऐड कर लेना है। तो ये लंबाई है उन्नीस इंच और ये चौड़ाई है। अब चौड़ाई लेने के लिए सबसे पहले हम अपने हिप का फोर्थ पार्ट मार्क करेंगे। तो मैंने दस इंच पर मार्क किया है क्योंकि ये फोर्टी हिप के लिए बना रही हूँ। उसके बाद हमने लगभग पाँच से छः इंच और ऐड करना है क्योंकि ये बहुत लूज़ रहता है, तो इस वजह से आप पाँच से छः इंच इसमें ऐड कर सकते हैं। जिस साइज़ के लिए भी आप बना रहे हैं पहले उसका फोर्थ पार्ट कीजिए और उसमें पाँच या छः इंच ऐड कर लीजिए। तो मैं यहाँ पर साढ़े पाँच इंच ले रही हूँ, दस इंच में तो हो गया हमारा साढ़े पंद्रह इंच। तो साढ़े पंद्रह इंच पर मैंने कमर की चौड़ाई ली है। इसके बाद हम क्रॉच की लेंथ लेंगे। तो दो इंच मैंने बेल्ट के लिए ऊपर निकाल दिया है और क्रॉच की लेंथ मैं सोलह इंच ले रही हूँ। तो पंद्रह इंच पर हमारा क्रॉच रेडी हो जाएगा।
एक इंच ऊपर नीचे से दबाव में जाएगा आधा आधा इंच, तो हमारा पंद्रह इंच पर रेडी होगा। अब इन दोनों मार्क को हमने तिरछा करके मिला देना है। तो ये जो हमारा क्रॉच है ये इसी तरह से तिरछा बनेगा। इसके बाद हमने नी राउंड लेना है, जितना भी हमारे घुटने से ऊपर दो इंच ऊपर की गोलाई है उसमें हम पाँच से छः इंच ऐड कर लेंगे। तो मैंने सोलह इंच लिया है, ये फ्री साइज़ है, आप मेरा साइज़ भी फॉलो कर सकते हैं। अब इन दोनों मार्क को हमने यहाँ मिला देना है। तो बस हमारे नेकर की मार्किंग हो चुकी है। अब हमने इसकी Cutting कर लेनी है। सो Cutting हमने बस यहाँ दो साइड से कर लेनी है। ऊपर से जो फैब्रिक फोल्ड था ये भी मैंने कट करके दो में डिवाइड कर लिया है। अभी देखिए जो जॉइंट है ये एक ही साइड में आएंगे, आप चाहे तो इसको फ्रंट में कर सकते हैं या फिर बैक में भी कर सकते हैं। तो बस इस तरह से जो किनारियां हैं ये आपस में जोड़ लेनी है। तो ये हमारा नेकर जो है वो सिल जाएगा। तो लीजिए ये जो सिलाई है दोनों पार्ट में मैंने कर ली है। अब इसकी हेल्प से हमने अस्तर कट करना है, यानी जो हमारा अपर पार्ट है इसके बराबर हमने अस्तर कट करना है। अस्तर को मैंने अरज में फोल्ड कर लिया है। देखिए किनारे वाले साइड डबल फोल्ड करते हुए इस तरह से अच्छे से बिछा लेना है और इसके ऊपर रख के हमने बराबर अस्तर की Cutting कर लेनी है। तो हमारा ये अस्तर कट हो जाएगा इस तरह से। बाकी जितना फैब्रिक बचा है नीचे का घेरा कट होगा अस्तर में से, और ये वाली पट्टी मैं नेफे के लिए यूज़ करूँगी जिससे हमारा बेल्ट बनेगा। सो इस तरह से ये बेल्ट आ जाएगी। तो ये दोनों नेकर हमारे कट हो चुके हैं और अस्तर में से जितना फैब्रिक बचा था उसमें से हम घेरा बनाएंगे। सो वो मैं आगे वीडियो में शेयर करूंगी। फ़िलहाल हम अपना जो मेन gharara है उसको रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ से देखिए मैंने क्रॉच इस तरह से सिल दिया है। उसके बाद हमने ये वाली सिलाई लगा देनी है। ये सिलाई लगाने के बाद हमारा जो नेकर है वो इस तरह से तैयार हो जाएगा। अब हमने अपनी ये तिरछी पट्टियाँ लेनी है। तो साइड के जो दो जोड़ थे कॉर्नर के वो भी मैंने लगा लिए हैं। अब इन दोनों में से एक एक ले लेना है अलग अलग, ताकि ये इक्वल रहे इस तरह से। तो एक जो कॉर्नर में जॉइंट आया था वो ले लिया है और एक मैंने फ्रेश ले लिया है। अब दोनों पट्टियों को एक दूसरे के ऊपर फिर से रख लेंगे। अब जो इनके ये कॉर्नर है ये हमें बंद करने हैं। उसके लिए हम बचे हुए फैब्रिक में से साइड के कॉर्नर कट करेंगे। तो यहाँ से यहाँ तक कुछ इस तरह से हमारे कॉर्नर कट होंगे। तो अब हमने अपना वो बचा हुआ फैब्रिक ले लेना है। ये वाला ये डबल फोल्ड है और देख सकते हैं आप ये तिकोनी शेप में है। अब इनके कॉर्नर को बस हमें मिलाते जाना है। पहले एक बार इस तरह से मिलाएंगे तो ये फोर फोल्ड हो गया और एक बार और मिला देंगे तो ये एट फोल्ड हो जाएगा। तो ये इसकी आठ लेयर हो जाएंगी। अब इनको उठाकर इस तरह से इसकी तरफ मोड़ देना है। यहाँ पर इस तरह से जब हम रखेंगे तो अब आप देख सकते हैं जो पट्टी है वो अब आपको सीधी दिख रही है। तो जॉइंट कुछ इस तरह से आएंगे। ये इसमें से चार कॉर्नर कट होंगे, दो कॉर्नर एक लेग में आएंगे और दो कॉर्नर एक में आएंगे। तो इससे हमारा जो gharara है बिल्कुल गोल हो जाएगा और साइडों से बिल्कुल बंद रहेगा। तो मैं आपको एक बार और दिखा देती हूँ किस तरह से फोल्ड करना है। देखिए डबल फोल्ड करके अभी रखा है। ये वाला कॉर्नर हम इस कॉर्नर पर लाएंगे और जो ऊपर जो कॉर्नर है वो हम इस कॉर्नर पर लाएंगे। तो अब ये हमारा फैब्रिक एट फोल्ड हो गया है ऐसे करके। अब हमने कुछ भी नहीं करना है, जो इस साइड से यानी इस तरफ से ऊपर बंद वाली साइड है बस वो कट कर देनी है। तो यहाँ पर ये जॉइंट इस तरह से आ जाएंगे और ये साइडों से जो gharara है हमारा बंद रहेगा, जिसकी वजह से बिल्कुल गोल दिखेगा और फ्लेयर भी बढ़ जाएंगे। तो दोनों साइड में हमारे एक एक आ जाएगा। कट करने के बाद ये हमारे चार कॉर्नर होंगे। तो पहले अच्छी तरह से चेक कर लीजिए, तो लंबाई बिल्कुल बराबर ही आएगी। सो देख सकते हैं चार जो लेयर हैं ये खुली हैं और यहाँ पर चार जो लेयर हैं ये अभी बंद है। बस इन चार लेयर को ही हमने कट करना है। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करूँगी ये वीडियो अब तक आपको समझ आ, आ रही होगी और आगे भी वीडियो में आप बने रहेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने कट कर लिया है। अब इसमें से हम दो कॉर्नर निकाल देंगे दूसरी लेग के लिए और दो कॉर्नर हम इस वाले पीस में जॉइन करके दिखाएंगे। और इस साइड से जो हमारा फैब्रिक अनइक्वल है ये भी हम कट करके सीधा कर देंगे। तो इस वाले फैब्रिक में जो है धागे वगैरह बहुत ज़्यादा निकलते हैं। तो लीजिए मैं इसमें से दो पार्ट जो है वो निकाल दूंगी, यानी दो कॉर्नर निकाल दूंगी। ये साइड में रखेंगे। अब इनको जॉइंट करेंगे। तो जिस तरह से रखे हैं बस वैसे ही जॉइंट करना है। और ये जो दूसरा वाला पार्ट है यहाँ पर कुछ इस तरह से आएगा। अब ये जो जॉइंट हैं ये हमें थोड़ा सा ध्यान से लगाने हैं, यानी जो हमने कॉर्नर कट किए हैं ये बहुत उरेब में है और नीचे जो दूसरा साइड है उसमें किनारी है, तो किनारी तो बिल्कुल खिंचेगी नहीं सिलते हुए, बट ये जो कॉर्नर की साइड है ये खिंच सकती है। इसलिए ध्यान रहे सिलते हुए ऊपर का ये जो कॉर्नर है इसको तेज़ी से ना पकड़ें, यानी ज़ोर से दबाव लगाकर ना पकड़ें, बिल्कुल सॉफ्ट तरीके से आपको सिलाई करनी है ताकि जो ऊपर का हिस्सा है वो बढ़े ना और ये एक दूसरे के बराबर ही रहे। तो अब ऐसे ही करके हमने यहाँ पर देखिए जॉइंट ऐसे करके डालना है। पहले ये वाली साइड इस तरह से सिल लेंगे, तो दबाव थोड़ा सिलते हुए ज़्यादा लीजिए और बाद में हमें इसमें इंटरलॉक भी ज़रूर करवानी होगी। और ये दूसरा कॉर्नर हम इस साइड से रख देंगे। दोनों साइड के कॉर्नर जॉइंट करने के बाद घेरा हमारा गोल हो जाएगा, साइड में बंद रहेगा और जॉइंट थोड़ा अंदर की तरफ आएंगे। सो मैंने दोनों पार्ट को इसी तरह से रेडी कर लिया है। मैं आपको दिखा देती हूँ जो हमने जॉइंट लगाए हैं वो किस तरह से दिखेंगे। सबसे पहले नीचे एक साइड में मैंने घेरा एक इंच फोल्ड कर लिया है। फोल्ड किस साइड में करना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगी, यानी नीचे की जो किनारी है वो किस साइड में बनानी है। तो जॉइंट देख सकते हैं आप कुछ इस तरह से आया है, जैसे हमने कट किया था वैसे ही बस सिल देना है। और ये इसकी दूसरी साइड है। अब आप दूसरी साइड में देखिए, एक हमने साइड का जो कॉर्नर था वो कट किया था ये वाला, तो इसी साइड में हमने घेरा फोल्ड करना है। तो बस ये ध्यान रखना है, जिस साइड में छोटा सा जॉइंट आया है यहाँ पर हम घेरा फोल्ड करेंगे, ये ऊपर नहीं करेंगे, अदरवाइज़ हमारे घुटने की तरफ काफ़ी मोटा मोटा हो जाएगा।
तो ये दोनों पार्ट को मैंने ऐसे ही करके रेडी कर लिया है, बिल्कुल एक तरह से ही हमने स्टिच करना है। इसके बाद देखिए अब हमने इसमें प्लेट्स बनानी है इस तरह से। तो छोटी छोटी प्लेट्स बनानी है मुझे, तो मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पर जो प्लेट्स हैं वो एक दूसरे के ऊपर थोड़ा सा चढ़ते हुए आएंगी। अगर आप प्लेट्स नहीं बनाना चाहती तो आप इस तरह से छोटी छोटी गैदर्स भी बना सकती हैं। तो देखिए प्लेट्स मैंने डाल ली हैं। अब प्लेट्स हमने कितनी डालनी है, यानी ये जो राउंड है प्लेट का वो कितना रखना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले जो प्लेट्स हैं वो कुछ इस तरह से थोड़ी थोड़ा सा ही गैप लेते हुए हमने दोनों पार्ट को रेडी कर लिया है। अब ये जो घेरा है वो हमने कितना रखना है, यानी प्लेट्स कितनी गोलाई पर रखनी है वो देख लेंगे। तो नेकर का जो ये वाला राउंड है इसके बराबर हमने प्लेट वाला पोर्शन रखना है, तो ये बिल्कुल इसके बराबर होना चाहिए। तो जो हमने इसकी चौड़ाई ली थी वो पंद्रह इंच ली थी, यानी सोलह पर कट किया था, पंद्रह पर इसको स्टिच कर दिया था। तो दोनों जो हैं वो पंद्रह इंच है। अब पंद्रह पंद्रह इंच की गोलाई पर ही हमने ये प्लेट्स बनानी है। अब घेरा और नेकर को जॉइंट करने के लिए यहाँ पर ध्यान रखिए, छोटा वाला जो जॉइंट है वो टांगों के बीच में आएगा दोनों साइड में, और इस साइड से जो हमारा घेरा है ये बंद वाली साइड आएगी। तो देखिए कुछ बस इस तरह से रख लेना है, बाहर की तरफ ये बंद रहेगा साइड से, और अंदर की तरफ जो जॉइंट मैंने आपको दिखाए हैं वो रख लेने हैं। सो बस अब हमने इसको इसके साथ जॉइंट करना है यहाँ से मिलाते हुए। तो ये चेक कर लीजिए ये मैंने किस तरह से रखा है, और ये जो पॉइंट है यानी ये जो जॉइंट है ये हमें यहाँ साइड में मिलाना है। ये वाला जो साइड है ये बाहर की साइड है नेकर की। तो अब यहाँ से हम लगभग पौन इंच का दबाव लेकर ये घेरा सिल देंगे। तो सिलते हुए थोड़ा सा दबाव आप ज़्यादा लीजिए और लंबाई उसी के हिसाब से आपको कट करनी होगी। अब ये दोनों घेरों को हमने इसके साथ जॉइंट कर देना है। तो लीजिए इसी के साथ जो घेरा है वो नेकर से जॉइंट हो चुका है और ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब हम इसको साइड में रखेंगे और अपना अस्तर रेडी करेंगे। तो अस्तर का जो नेकर था वो हमने पहले ही कट कर लिया था, इसका हमने यहाँ से क्रॉस सिल लिया है। इसके बाद इसके घेरे की जो लेंथ है वो देख लेंगे हमारी कितनी होगी। तो ये नेकर कट करने के बाद जो भी फैब्रिक बचा था उसको मैं डबल फोल्ड कर लूँगी। तो पहले आप देख लीजिए ये फैब्रिक मेरे पास इतना है ढाई मीटर में से। दोनों के पहले हमने किनारे मिला लेनी है पूरी लेंथ में, और उसके बाद हम इसको फोर फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। इसके बाद जो बंद वाली साइड है ये कट कर लेंगे, यानी ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। अब देखिए इसकी लेंथ देख लीजिए, आपको आपके घेरे की जितनी भी रेडी लेंथ है उससे दो इंच कम कर लीजिए। तो ये अभी फोर फोल्ड है और तीस इंच इसकी चौड़ाई है। और घेरे की जो लेंथ है वो आप अपने हिसाब से देख लीजिए, आपको घेरे की लेंथ में कितना कम पड़ रहा है, यानी रेडी लेंथ में आप दो इंच कम से कम कम रख ही लीजिए। आधा इंच इसके ऊपर साथ में सिल जाएगा, नीचे से एक इंच भी फोल्ड हो जाएगा और जो गैदर्स हैं वो कुछ इस तरह से आएंगी। तो अब हमने इसके ऊपर रखकर इसमें गैदर्स बना लेनी है।
तो अस्तर का ये तरीका जो है ये बिल्कुल सिंपल गरारे की तरह है, यानी ऊपर का जो पार्ट है उसमें हमने प्लेट्स के साथ इसको अटैच कर लेना है। सो ऐसे करके देखिए दोनों साइड में मैंने प्लेट्स बनाकर इसकी इनर वाली जो सिलाई है वो भी लगा ली है। अब इसको हमने राइट साइड में टर्न कर लेना है और ये हमारा सिंपल वाला gharara रेडी हो गया है, जिसको हम अस्तर के लिए यूज़ करेंगे। तो अब हमने अपना बनारसी वाला gharara लेना है, इसको सीधा करके रखा है और इसके अंदर हम अब ये अस्तर वाला gharara डालेंगे। तो अस्तर को भी हमने सीधा कर लिया है। दोनों की लेग को एक दूसरे के साथ इस तरह से इंसर्ट करेंगे और कमर की साइड से, यानी जो क्रॉच है वो एक दूसरे के आमने सामने रखते हुए यहाँ से हमने पकड़ लेना है और आधा इंच का दबाव लेकर सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद ये कमर से सिक्योर हो गए हैं दोनों साइड, लेकिन जो इनकी लेग है वो अंदर से सेपरेट है। तो किसी भी गरारे में अस्तर लगाने का ये जो तरीका है ये सबसे बेस्ट है। इसके बाद हमने इसमें बेल्ट लगानी है। तो देखिए बचे हुए जो पट्टी थी ये वाली, ये हमने इसमें बेल्ट के लिए यूज़ करनी है। तो बेल्ट की जो लेंथ है वो आप अपने हिसाब से देख लीजिए, कम से कम मैंने पाँच इंच ली है। और अब हम इसको फोर फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर पट्टी की जो ये इस तरह से गोलाई रहेगी, यानी हमने इस तरह से कितना लेना है वो हम उतना ही लेंगे जितना हम अपनी सिंपल शलवार की बेल्ट में लेते हैं। तो मैं इसको लगभग तेईस से चौबीस इंच की लेंथ पर यहाँ पर रखूँगी और अगर जॉइंट होगा तो वो भी डाल दूँगी। तो बेल्ट की जो चौड़ाई है वो मुझे थोड़ी सी बढ़ानी है, उसके लिए एक छोटी सी पट्टी ले ली है जिसको हमने इसमें जॉइंट लगा लेना है। इससे हमारे बेल्ट की जो गोलाई है वो बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर मैंने तेईस इंच की बेल्ट ली है। अब ये जॉइंट लगाने के बाद हमने कमर की साइड से इसको सिलना है। तो ये देख सकते हैं आप, सेंटर में लगभग सात से आठ छोटी छोटी सी प्लेट्स आएंगी और उसी तरह से बैक में भी आ जाएंगी। तो फ्रंट और बैक बिल्कुल एक जैसा ही प्लेट्स के साथ रेडी होगा। और नेफे में मैंने यहाँ पर ऊपर की तरफ थोड़ा सा ओपन करा है और जो प्लेट्स हैं वो आप देख सकते हैं जिस तरह से फ्रंट में आई हैं उसी तरह से बैक में आई हैं और इसका कोई फ्रंट बैक नहीं है, किसी साइड से भी आप पहन सकते हैं। बट नेफे का ध्यान रखिए, जिस तरह से नेफा होगा उसी तरफ वो फ्रंट का हो जाएगा। इसके बाद देखिए मैं लेस लगाऊंगी, बट लेस लगाने से पहले पूरे गरारे पर हम इंटरलॉक कर लेंगे। तो ये जो फैब्रिक है ये बहुत ही नाजुक होता है, इसके धागे निकलते हैं और सिलाई तक पहुंच जाते हैं। तो इंटरलॉक कराने के बाद ही ये लेस जो है वो मैं नी राउंड पर लगाऊंगी इस तरह से, क्योंकि ये ट्रेडिशनल लखनऊ gharara है तो इसमें टाइम भी लगेगा और मेहनत भी लगेगा। अगर आप इसकी स्टिचिंग कर रहे हैं तो इसके जो चार्जेस हैं वो आप कम से कम वन थाउजेंड लीजिए। और ये इसकी कुर्ती है, तो ये कुर्ती डिज़ाइन रेडीमेड गरारे की जो डिज़ाइन आ रहे हैं कुर्ती के बिल्कुल उसी तरह से है। सो इसका जो वीडियो है वो मैं अपने सेकंड चैनल ज़ैदी ट्यूटोरियल्स पर पोस्ट कर चुकी हूँ। लिंक आपको इसी वीडियो के पिन कमेंट, डिस्क्रिप्शन बॉक्स और एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। कुर्ती का जो वीडियो है वो मैंने बिगनर्स को ध्यान में रखते हुए बनाया है, यानी जिन लोगों से सिंपल कुर्ती की कटिंग स्टिचिंग भी नहीं आती वो लोग भी ये कुर्ती बना सकते हैं। एंड ये रहा इसका दुपट्टा जिसके कॉर्नर साइड में हमने ये लेस लगा ली है। सो बस इसी के साथ हमारा ये lakhnawi gharara रेडी हो गया है। सो गाइज़ ये रियल gharara है। उम्मीद करूँगी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और अब तक आपने इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर कर दीजिए और कुर्ती का जो वीडियो है यहाँ एंड स्क्रीन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो चलिए, thanks for watching this video.